नमस्कार किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं Rs technical kheti. तो आज देख सकते हैं हम पेपरमेंट की खेती में हैं, ठीक है, यानी कि अर्थात मेंथे की हम फसल में आए हुए हैं जो हमारा ही खेत है। तो इसमें हमने कोराजन एक हफ्ते पहले लगाई थी और आप रिजल्ट देख सकते हैं कितना अच्छा रिजल्ट है। इस फसल में बिल्कुल भी गिनाड़ नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं एक हफ्ता पहले हमने इस फसल में कोराजन का प्रयोग करा था। देख सकते हैं कि पत्ते पूरी तरह खुल चुके हैं और जब पत्ते खुल जाते हैं पेपरमेंट के, ठीक है, तो उसके बाद आपकी फसल अपने आप ही बेहतर होना स्टार्ट कर देती है। तो इसमें गिनाड़ बिल्कुल नहीं है और आप देख सकते हैं, ठीक है, पूरी तरह से बिल्कुल साफ खेत हो चुका है। एक हफ्ते का असर है कोराजन का, सूडी बिल्कुल हमारे खेत में नहीं रही है। तो किसान भाई कोराजन का किस समय और कैसे प्रयोग करना चाहिए सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, तो वीडियो लास्ट तक देखना तभी आपके पूरी जानकारी समझ में आ पाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर दें। तो किसान भाई जैसे कि अर्थात देख सकते हैं कुछ समय पहले हमने यानी कि एक हफ्ते पहले इस फसल में लगाया था, ठीक है, क्या कोराजन का प्रयोग करा था और किस अवस्था में करा था मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पर एक खोड़ में अर्थात एक खोड़ जो है इसमें मैंने स्प्रे नहीं करा था, तो मैं आपको लाइव रिजल्ट दिखा देता हूँ कि यहाँ पर किस प्रकार पौधे हो रहे हैं, ठीक है, यानी छोटे पौधे रह गए हैं, आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर स्प्रे नहीं करा था। तो देख सकते हैं कुछ फसल जो थी मेरी इस प्रकार थी, देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर मैंने स्प्रे नहीं करा था इस खोड़ में आपको दिखाने के लिए, क्योंकि लाइव रिजल्ट भी होना बहुत ज़रूरी है किसान भाइयों के लिए, तभी किसान भाई विश्वास करते हैं, तभी अपने खेत में प्रयोग करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह हमारा पौधे हो रहे थे, इस अवस्था में हमने कोराजन का प्रयोग करा था और कितना डोज लगाई थी हमने, लगभग सात से आठ ग्राम यहाँ पर डोज लगाई थी, जिससे अर्थात क्या हुआ हमारी फसल देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी हो चुकी है। जहाँ पर कोराजन लगी हुई है वहाँ पर देख सकते हैं कोई भी गिनाड़ नहीं है, अर्थात पूरी तरह से पौधे खुल चुके हैं, ठीक है। आपको मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, इस अवस्था में देख सकते हैं, ठीक है, पौधे पूरी तरह खुल चुके हैं। तो किसान भाइयों आप अपने खेत में कोराजन का प्रयोग सात से आठ ग्राम बीघे का कर सकते हैं और अवस्था मैंने बताई दी है आपको जिस अवस्था में आपकी गिनाड़ लगे, ठीक है। इसका कोई समय नहीं कि आपको प्रयोग कब करना है, लेकिन आपको मार्केट से सावधान रहना है। मार्केट में लोकल कोराजन भी मिलती है, ठीक है, जो चेक होएगी मैं आपको बताऊँगा चेक कैसे करी जाती है। आपको स्क्रीन पर नंबर शो हो रही होगा, ये नंबर अपने मोबाइल में आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद उसके बाद आपको एक कोड मिलता है कोराजन की सीसी पर, वह आपको मैसेज करना है, ठीक है, जो कंपनी को जाएगा। कंपनी वहाँ से यदि आपको वैलिड बता देगी कि ये प्रोडक्ट हमारी कंपनी में वैलिड है तो आपको वही कोराजन लेनी है। और इसके रेट के बारे में बात करते हैं, तीस ग्राम की शीशी लगभग पाँच सौ रुपये के रेट में मिल जाती है आपको, ठीक है। तो सात से आठ ग्राम बीघे का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद देखेंगे कि आपकी पूरी फसल अच्छे तरह से पलकर तैयार हो जाएगी, लेकिन सूंडी का प्रकोप बिल्कुल नहीं होएगा। और किसान भाई यदि आप पाँच ग्राम बीघे के लगाते हैं, ठीक है, पाँच ग्राम बीघे के बहुत किसान लगा देते हैं, लेकिन वहाँ पर क्या होता है इस अवस्था में सपोज करिएगा आपने पाँच ग्राम बीघे की लगाई, ठीक है, तो ये पौधा जो खुल जाए, खुल के अच्छा हो जाएगा, ठीक है, लेकिन क्या होगा इस पर इतना असर नहीं रहेगा जो रहना चाहिए पौधे को, लाइफ टाइम असर नहीं रह पाएगा, अर्थात कटने के समय तक इस पौधे पर असर नहीं रह पाएगा, जिससे क्या होगा सूंडी फिर से हमारे अटैक करेगी पौधे पर, ठीक है, जिससे कि हमारा पौधा फिर बेकार हो जाएगा। तो अर्थात आपको एक ही बार लगानी है, दस ग्राम की लगा दें तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन आठ ग्राम की आप लगाना। मैंने इस फसल में आठ ग्राम की लगाई है, ये हमारा ही खेत है, इसमें मैंने आठ ग्राम की कोराजन का प्रयोग करा था, जो काफ़ी अच्छा मुझे रिजल्ट मिला है। मैं आपको थोड़ा जल्दी से दिखा देता हूँ जूम करके कि किस प्रकार रिजल्ट है। जैसे कि मैंने अभी आपको खूण दिखाए थे, वहाँ पर मैंने स्प्रे नहीं करा था, इस प्रकार मेरी फसल थी, लेकिन कोराजन लगने के लगभग एक हफ्ते के बाद, ठीक है, ये रिजल्ट आप देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर रिजल्ट देखने मुझे मिला है। मैं हर बार कोराजन का ही प्रयोग करता हूँ।
मैं भी एक किसान हूँ, खेती करता हूँ और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आता हूँ। आपको बताता हूँ कौन सी दवाई आपके लिए सबसे अच्छी है और टेक्निकल विधि द्वारा कैसे खेती करते हैं। तो किसान भाइयों, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास वाली बेल आइकन को दबा देना ताकि आने वाली वीडियो आप मिस ना कर पाएँ, क्योंकि मैं अपने चैनल पर लाइव बिल्कुल दिखाता हूँ आपको कि मैंने कौन सी दवाई का प्रयोग करा था और उसका क्या रिजल्ट है, और हर खेती को मैं टेक्निकल विधि द्वारा करवाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल पत्ता बिल्कुल बंधा हुआ नहीं है, पत्ता बिल्कुल खुल चुका है, ठीक है। जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। इस प्रकार मेरी फसल पूरी खुल चुकी है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने मिला मुझे कोराजन का। पूरी तरह से आप पूरे खेत में देख सकते हैं, ठीक है। तो आज काफ़ी अच्छा खेत हो रहा है, पूरा भरा हुआ हो रहा, हरा भरा खेत हो रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो किसान भाई, जिस समय आपके खेत में गिनाड़ अटैक करना स्टार्ट कर दे, अर्थात गिनाड़ पत्ते को खाना स्टार्ट कर दे, उस अवस्था में आप इस कोराजन का सात से आठ ग्राम बीघा प्रयोग कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको इसका रेट बताया है कि आपको जो रेट है वो मार्केट में यानी कि तीस ग्राम की शीशी का जो रेट है वह पाँच सौ रुपये का, तीस ग्राम की शीशी पाँच सौ रुपये की मिल जाती है और डेढ़ सौ ग्राम की शीशी साढ़े अठारह सौ की अठारह सौ के समथिंग मिल जाती है। तो आप बड़ी शीशी लोगे, यदि आप बड़े किसान हो तो बड़ी शीशी लेना, उसमें आपको बेनिफिट हो जाएगा। यदि छोटे किसान आप छोटी किसी शीशी ले सकते हो, ठीक है। तो सात से आठ ग्राम का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं गिनाड़ ने खाया हुआ है, ठीक है। आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ पेड़ों पर यानी कि स्प्रे नहीं करा था, तो आप रिजल्ट देख सकते हैं लाइव। तो किसान भाइयों, बस आज की वीडियो में इतना ही था। तो आपको मैं लाइव एक्सपेरिमेंट दिखा दिया। यदि चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास वाले बेल आइकन को दबा देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।